नमस्कार मैं रभी एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल साइंस गुरूरवी में गाइज इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं मिक्स्ट ग्लेंड के बारे में अर्थार्थ मिस्रित ग्रंथी के बारे में सबसे पहले आप हिडिंग लगा लिजीए मिक्स्ट ग्लेंड अर्थार्थ मिस्रित ग्रंथी अब मिस्रित ग्रंथी क्या होता है अगर आपको जानना है तो उससे पहले आपको ग्रंथियों के बारे में पता होना जरूरी है तो सबसे पहले हम ग्रंथी के बारे में जानते हैं कि एक्चुली में ग्रंथी होती क्या है, ग्लेंड्स होती क्या है भई ग्रंथिया होती क्या है तो अगर आपसे कोई क्यूशन पूचिए कि ग्रंथिया क्या है तो आप बता देना कि हमारे सरीर के ओर्गन कोई ही ग्रंथी कहा जाता है यानि कि हमारे सरीर के अंगो कोई ही ग्रंथी कहा जाता है तो फिर हमारे दिमाग में क्यों सुना आता है कि हमारे सरीर के अंगों के बीच में और इन गरंथियों के बीच में अंतर क्या है तो भईया अभी बताने वाला हूँ ये अंतर मैंने कहा कि गरंथिया हमारे सरीर के ओर्गन्स को कहा जाता है यानि कि अंगों को कहा जाता है लेकिन ये ऐसे अंग होते हैं जो विया सिक्रेशन करते हैं ये स्राव करते हैं स्रावन करते हैं किस चीज का ये करते हैं विया केमिकल कंपाउंड का केमिकल कंपाउंड का यानि कि रासाइनिक योगिकों का ये राशानिक योगिकों का सराव करते हैं तो आपके सरीर का ऐसा कोई अंग या उत्तकों का सम्मू है जो सिक्रेशन करता हो किसका इन केमिकल कमपाउंड का और ये केमिकल कमपाउंड क्या क्या हो सकता है तो ये जूस हो सकता है ये एंजाइम हो सकता है और ये हार्मोन हो सकता है हमारे सरे में बहुत सारे juice होते हैं जैसे कि bile juice, gastric juice, intestinal juice, pancreatic juice हमारे सरे में बहुत सारे enzyme होते हैं जैसे कि lysozyme enzyme, tylin amylase enzyme जिसका दूसरा नाम होता है salivary amylase enzyme pepsin enzyme, renin enzyme, trypsin enzyme, amylase enzyme और लाइपेज एंजाइम, माल्टेज एंजाइम, सुक्रेज एंजाइम और या लेक्टेज एंजाइम यसे बहुत सारे एंजाइम होते हैं हमारे सरीर में बहुत सारे हार्मोन होते हैं जैसे की थाइरोक्सिन हार्मोन, केल्सितोनिन हार्मोन, कोलिप्स हार्मोन, थाइमोसिन हार्मोन, मिलेटोनिन हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन, प्रोलेक्टिन हार्मोन, एंटिडाययूरेटिक हार्मोन, ओक्सितोसिन हार्मोन, इंसुलीन हार्मोन, गलुकागोन हार्मोन, सोमेटो traitatin hormone, test esterone hormone Еstrogen hormone, progesteron hormone, cortisone hormone, LD esterone hormone, इसे बहुत सारे hormone होते हैं जिनका अलग-अलग कारिये होता है और juice enzyme और ये जो hormone है है ये chemical compound है और इनका secreção कों करता है आपके शरीर के अंग करते हैं और इसे अंगो को क्या कहा जाता है ये इस्न गरंथी है इसे यह इंगो को और क्या जाता है इसalone को ग्रंथी का जाताहि ऑब आप से कोई क्यूंöstर्थ क्या है तो मानु सरीर की अंग या का सब्सक्रीन क्रताबches कुन्दों चैकल के क्या हो सकता है जूस एंजयम और हार्मोन हो सकता है अब यह इन केमिकल कंपाउंडों के अधार पर गंतियों को तीन भागों में बाटा गया है पहली होती है एक जो क्राइन ग्लेंड यह हिंदी में कहा जाता है बही स्रावी ग्रंथी दूसरा होता है एंडो क्राइन ग्लेंड दूसरी ग्रंथी कौन सी है एंडो क्राइन ग्लेंड जिसे कहा जाता है अंते स्रावी ग्रंथी और तीसरी ग्रंथी कौन सी है तीसरी ग्रंथी होती है बही यह मिक्स्ट ग्लेंड जिसे कहा जाता है मिस्रित ग्रंथी जिसे कहा जाता है मिस्रित ग्रंथी आईए इन तीनों के बारे में हलके फुलकी जानकारी ले लेते हैं क्योंकि हमें तो इस वीडियो में किसके बारे में पताना है मिक्स्ट ग्लेंड यानि कि मिस्रित ग्रंथी के बारे में आपको पढ़ना है तो जो जूस और जो एंजयम का निर्मान करें वो होती है एक्जोक्राइन ग्लेंड और जो हार्मोन का निर्मान करें वो होती है एक्जोक्राइन ग्लेंड जो हार्मोन का निर्मान करें वो होती है एक्जोक्राइन ग्लेंड और मिस्रित ग्रंथी एसी ग्रंथी होती है जो जूस का भी निर्मान करती है एंजम का भी निर्मान करती है वो होती है भईया mixed gland वो होती है mixed gland तो अगर आपसे कोई क्यूसर पोचे कि एसी कौन सी ग्रंथी है जो अंत्यस रावी ग्रंथी और भीस रावी ग्रंथी दोनों की तरह ही वैवार करती है तो एसी ग्रंथी को कहा जाता है mixed gland याने की मिस्रित ग्रंथी और आपके सरीर की एक मात्तर मिस्रित ग्रंथी है वो है या पेंक्रियाज पेंक्रियाज याने की अगनासे ग्रंथी और अगनासे ग्रंथी के बारे में अगर आपको डिटेल में पढ़न है अगर आपको अगनाश्य गरंथी के बारे में डिटेल में पढ़ना है तो आपको नीचे लिंग डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा भाईया पेंक्रियाज का वहां से जाकर आप चैक आउट कर सकते हैं कि या कौन-कौन से हार्मन बनाती है कौन-कौन सा जूस बनाती है इस जूस में कौन सा एंजाइम उपस्ति तो होता है मैं आपको बता दूँ यह जो पैंक्रियाज है यह पैंक्रेटिक जूस का दिर्मान करती है इस पैंक्रेटिक जूस में कुछ एंजाइम होते हैं जो भोजन के पाचल में स कहा जाता है क्योंकि यह जो रस होता है इससे निकलने वाले जो एंजाइम होते हैं और वसा के पाचन में सायक होते हैं इस लिए इस पैंक्रियास से निकलने वाला जो पैंक्रियेटिक जूस है जो पैंक्रियेटिक जूस है इस पैंक्रियेटिक जूस को पूर पाचकरस कहा ज तो अब आपसे अगर कोई क्योंशन पूँछे कि मिसवित गरंती क्या है तो मिसरीत गरंती से घूनाश्य गरंती होती है जो JUICE, एंजेम, और हर्मोन 3-5 का निर्मान करती है और हमारे शरीर की एक मत्र hoop मिस्वित क्योंसा है अगनास्य गरंती है भईया इतनी बात क्लियर है और इस अगनास्य ग्रंथी की एपसेल से पेंक्रेटिक जूस का निर्मान होता है इस पेंक्रेटिक जूस में एमाइलेज, ट्रिप्सिन और लाइपेज एंजेम पाया जाता है लेकिन एलपा, बीटा और डेल्टा सेल इस पेंक्रेटिक में चार परकार की कोशिका पाया जाती है एलपा सेल, बीटा सेल और डेल्टा सेल और एपसेल से ये पेंक्रेटिक जूस का निर्मान होता है इसका अगनासे रसका और इस अगनासे रस में अगनासे एंजाइम पाये जाते हैं यानि कि इस अगनासे रस में एंजाइम पाये जाते हैं कौन-कौन सा एमाइलेज, ट्रिपसिन और लाइपेज एलफा सेल से कौन सा हार्मोन निकलता है तो गुलुकागोन हार्मोन निकलता है बीटा सेल से कौन सा हार्मोन निकलता है इंसूलिन हार्मोन निकलता है डेल्टा सेल से कौन सा हार्मोन निकलता है sometoestatin hormone निकलता है इतनी बात के लिए रहे अगर आपको इन सबी के बारे में detail में जानना है हर्मोन क्या काम करते हैं और क्या एंजेम क्या काम करते हैं तो आपको बैंक्रियाज के बारे में full detail में video नीचे description में点 गरने बारे में आप आपको बारे आनि कि पैंक्रियास से कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं वहाँ तो भया इस एंडोक्राइनस से फिर्ट में आपको पड़ा रख है और इस पैंक्रियास से कौन-कौन से निकलते है सुसर Assis Department सब्च entails उस पैंक्राइन aiom कारिये क्या है यह आपको 55 रवाले चेप्टर में पढ़ना पड़ेगा तो मेने 25 रवाले चेप्टर फड़ा रखा है और एंडोक्राइन सिस्टम यानिकिंग मिल जाएगव वहां से जाकर चेक पार था एक जो क्रेंग लेंट और यह थर्ड पार्ट है वहीं आप मिक्स्ट ग्लेंट का तो आसा करता हूं यह चीज़ आपको समझ में आ गई होगी मिस्त्रित ग्रंथी के बारे में आज यहीं तक रखते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइ झाल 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 झाल